इन दिनों यूट्यूबर elvish yadav गलत कारणों की वजह से चर्चा में बने हुए हैं। पिछले दिनों उन पर यूट्यूबर सागर ठाकुर उर्फ मैक्सटर्न ने मारपीट का आरोप लगाया था, लेकिन अब दोनों के बीच मामला सुलझ गया है। नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari मीडिया। अब इसी बीच एल्विश ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर एक तस्वीर को साझा करते हुए इस बात का खुलासा किया है कि दो दिन पहले जहां एल्विश और मैक्सटर्न एक दूसरे पर आरोपों की छड़ी लगाते हुए थक नहीं रहे थे, वहीं एल्विश ने अपने आधिकारिक एक्स अकाउंट हैंडल से मैक्सटर्न के साथ तस्वीर साझा करते हुए लिखा कि भाईचारा ऑन टॉप। सोशल मीडिया पर दोनों की ये तस्वीर काफी ज्यादा वायरल भी हो रही है। लोगों को समझ नहीं आ रहा कि आखिरकार असली मामला क्या था। चलिए जानते हैं कि आखिरकार असली मामला क्या था। Bigg Boss fame elvish yadav ने मैक्सटर्न पर पहले आरोप लगाया था कि मैक्सटर्न ने उनके परिवार के खिलाफ कुछ ऐसी बात बोली थी जिससे उन्हें गुस्सा आ गया था। हालांकि बाद में उन्होंने अपने सोशल मीडिया हैंडल से एक वीडियो को साझा कर कर मैक्सटर्न से माफी भी मांग ली थी। उन्होंने वीडियो में कहा था कि जो मैंने मार पिटाई की उसके लिए मैं माफी मांगना चाहता हूँ, ज्यादा मार दिया, इतना नहीं करना चाहिए था। इसके साथ ही मैक्सटर्न ने elvish yadav पर आरोप लगाए थे कि वे उन्हें जान से मारने की कोशिश कर रहे थे। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो एल्विश के खिलाफ उन्होंने आईपीसी धारा एक सौ सैंतालीस, तीन सौ तेईस और 506 के तहत एफआईआर दर्ज करवाई थी। साथ ही मैक्सटर्न ने यह भी इल्जाम लगाए थे कि elvish yadav को हरियाणा सरकार का सपोर्ट मिला हुआ है, जिसकी वजह से उन पर सही कानूनी कार्रवाई नहीं की जा रही है। इस वीडियो के सामने आने के बाद elvish yadav ने भी अपना पक्ष रखते हुए एक वीडियो को शेयर किया था। उस वीडियो में एल्विश ने कहा था कि इंडियन ऑडियंस बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाती है, यकीन कर लेती है ऐसी बातों पर। उन्होंने बताया था कि सब कुछ पहले से ही प्लान था और बाद में विक्टिम कार्ड खेला गया है। अब कल इस कहानी में एक अलग ही मोड़ देखा गया जब दोनों की सुलह हो गई और साथ ही फोटो भी शेयर किया गया। अब देखना यह है कि सोशल मीडिया पर यह सब क्यों किया जा रहा है। शायद elvish yadav को काफी ट्रोल किया गया था या फिर उनके फॉलोअर्स में काफी चेंजेस आ रहे थे, ये भी शायद एक बड़ा कारण हो सकता है। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari मीडिया के साथ। धन्यवाद।